हे गाइस, क्या आप लोगों ने अपने Amazon से आए किसी प्रोडक्ट को वापस से रिटर्न या रिप्लेसमेंट के लिए रिक्वेस्ट किया था और अब आप उस रिटर्न या रिप्लेसमेंट की रिक्वेस्ट को cancel karna chahte hain? तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट को cancel करना सिखाने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं। दोस्तों, किसी भी प्रोडक्ट की return request को सेंड करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को Amazon के अंदर चले जाना है या आप लोगों को अपने Amazon अकाउंट के अंदर लॉगिन कर लेना है। मैंने यहाँ पर अपने मोबाइल के अंदर गूगल क्रोम के अंदर Amazon अकाउंट लॉगिन किया हुआ है। इसके बाद आप देख सकते हैं कि लेफ्ट साइड में आप लोगों को थ्री लाइन्स देखने के लिए मिलेगी, आपको इस पर क्लिक करना है और फिर आप लोगों को चले जाना है ऑर्डर्स सेक्शन में। यहाँ पर आप देख सकते हैं फिलहाल में किस प्रोडक्ट के लिए रिटर्न की रिक्वेस्ट सेंड की हुई है और इसी में आप देख सकते हैं कि नीचे व्यू रिटर्न या रिफंड स्टेटस देखने के लिए मिल रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, सिंपली आप लोगों को जो है यहाँ पर देख सकते हैं कि अभी कोई प्रोसेस यहाँ पर स्टार्ट नहीं हुई है, मैंने आज इसके लिए किया था। तो आपको जो है सिंपली cancel रिटर्न के बटन पर क्लिक करना है और फिर से आप लोगों से कंफर्म करने के लिए कहा जाएगा और फिर सिंपली आप लोगों को cancel रिटर्न के बटन पर क्लिक कर देना है। सो अब आप देख सकते हैं दोस्तों कि आपकी कैंसलेशन की जो है रिक्वेस्ट सबमिट सक्सेसफुली हो चुकी है और अब आप लोगों के पास में Amazon पे जो डिलीवरी बॉय आया था वो आप लोगों के पास में रिटर्न प्रोडक्ट लेने के लिए नहीं आएगा, क्योंकि आप लोगों ने कैंसलेशन की रिक्वेस्ट सक्सेसफुली cancel कर ली है। सो गाइस, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा है हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा और साथ ही हमारी वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। So okay guys, this is kaise kare tech YouTube channel signing off, bye bye.